गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आप सभी लोगों को ज्ञात है कि इस समय कोविड नाइन्टीन के चलते आपकी ऑफलाइन कक्षाएँ संचालित नहीं हो पा रही हैं। ऑनलाइन कक्षाओं की व्यवस्था की गई है। उसी के क्रम में हम लोग अध्ययन करेंगे शैशवावस्था में शारीरिक विकास, PHYSICAL DEVELOPMENT IN INFANCY STAGE। शैशवावस्था में जब हम शारीरिक विकास की बात करते हैं तो हम जिन बिंदुओं पर मुख्यतः बात करते हैं, चाहे वो शैशवावस्था की शारीरिक विकास की बात हो, चाहे बाल्यावस्था के शारीरिक विकास की बात हो, चाहे किशोरावस्था के शारीरिक विकास की बात हो, तो हम बात करेंगे शारीरिक विकास के तहत लंबाई की। लंबाई की क्या स्थिति होती है शैशवावस्था में, इस पर हम चर्चा करेंगे। हम बात करेंगे भार की, भार की क्या स्थिति है, हड्डियाँ, हड्डियों की क्या स्थिति है शैशवावस्था में, दांत, टीथ, शैशवावस्था में दांत कब निकलते हैं, दूध के दांत कितने होते हैं, कब, ये सारी चर्चाएँ इस अवस्था की होंगी। और हम बात करते हैं मांसपेशियों की, मांसपेशियाँ और गामक कौशल तथा अन्य अंग। इन बिंदुओं को आप बड़े गौर से देख लीजिए और नोट भी कर सकते हैं आप। जब भी हम किसी भी अवस्था, चाहे शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, किसी अवस्था की बात करेंगे तो हम इन्हीं बिंदुओं की बात करेंगे कि इनकी स्थिति क्या है। तो आइए शैशवावस्था में शारीरिक विकास पर बात करते हैं कि लंबाई, लंबाई जब एक बालक का जन्म होता है तो जन्म के समय जो शिशु की लंबाई होती है वो लगभग इक्यावन इंच, इक्यावन सेंटीमीटर, लगभग इक्यावन सेंटीमीटर। अब आप इसको इंच में लगभग बीस इंच कह सकते हैं, आप जानते ही हैं। तो आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, बालक जन्म से लेकर के छह वर्ष की जो अवस्था होती है उसे हम शैशवावस्था कहते हैं। तो ये जो जन्म के समय लंबाई है इक्यावन सेंटीमीटर, अब ये छह वर्ष में आप देखेंगे कि ये लंबाई बढ़ करके एक सौ आठ सेंटीमीटर तक पहुंच जाती है। ये सिक्स वर्ष की अगर हम बात करें, और ये आपकी जन्म के समय है।
तो ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे बालक की आयु बढ़ रही है, उसकी औसत लंबाई जो इक्यावन सेंटीमीटर थी वो छः वर्ष में 108 सेंटीमीटर। यहाँ एक बात आप और समझ लीजिएगा कि बालकों की लंबाई जन्म के समय बालिकाओं से ज़्यादा होती है, आधा सेंटीमीटर, और ये लगभग शैशवावस्था में आधा सेंटीमीटर का ये जो चेंज है ये बना रहता है कि लड़कियाँ जो है छोटी होती हैं आधे सेंटीमीटर बालक की तुलना में, बालक जो है बड़े होते हैं शैशवावस्था में। अब आइए हम भार की बात करते हैं कि भार की क्या स्थिति है। अगर आप वेट की बात करेंगे तो जन्म के समय एक शिशु का जो वजन होता है वो होता है, आप जब जन्म के समय वेट देखेंगे तो तीन किलोग्राम, ये औसत है कि थ्री के जी वेट होता है। अगर इसको पाउंड में कहेंगे लगभग सात पाउंड आएगा। औसत वजन एक शिशु का जन्म के समय तीन किलोग्राम, और जैसे जैसे आयु बढ़ेगी वैसे वैसे ये वजन बढ़ता जाएगा और छः वर्ष में लगभग सोलह दशमलव तीन के जी वेट हो जाता है। और बालिकाएं यहाँ भी वजन में बालकों की तुलना में कम होती हैं, जो सोलह दशमलव तीन के जी है, बालिकाओं का सोलह के जी होता है। तो बालकों का भार और बालकों की लंबाई शैशवावस्था में बालिकाओं की तुलना में बालकों का भार ज़्यादा होता है। अब अगर आपसे बात की जाए कि लंबाई बालक की ज़्यादा होती है या बालिकाओं की ज़्यादा होती है, तो आप देखेंगे कि बालक की औसत लंबाई बालिकाओं की तुलना में ज़्यादा है, भार भी ज़्यादा है। अब हड्डियों की हम बात करते हैं तो हड्डियों की जो संख्या होती है शैशवावस्था में ये 270 होती है। हड्डियों की संख्या शैशवावस्था में हड्डियों की संख्या 270 होती है। हड्डियां बड़ी छोटी होती हैं, कोमल होती हैं, लचीली होती हैं, जिसको हम कहते हैं स्मॉल, सॉफ्ट और प्लिएबल, छोटी, कोमल और लचीली। अब ये हड्डियां धीरे-धीरे फास्फोरस, कैल्शियम और मिनरल्स को पा करके ये मजबूत होती हैं। तो अस्थियों के मजबूत होने की जो प्रक्रिया है, जो उनके दृढ़ीकरण की प्रक्रिया है, इसे हम ऑसिफिकेशन कहते हैं।
और इसी ऑसिफिकेशन क्रिया के चलते हड्डियाँ दृढ़ होती हैं, मजबूत होती हैं। तो बालिकाओं में ऑसिफिकेशन जो अस्थि दृढ़ीकरण है वो ज़्यादा तीव्रतम गति से होता है बालकों की तुलना में। तो शैशवावस्था में हड्डियों की संख्या दो सत्तर, ये प्रश्न पूछा जाता है आपके टेट में और भी तमाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कि शैशवावस्था में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, दो सत्तर। बाल्यावस्था में आप देखेंगे तो वहाँ तीन सौ पचास हो जाएगी और किशोरावस्था में दो सौ छः हो जाएगी। ये परिवर्तन होता रहता है क्योंकि बहुत सारी झिल्लियाँ हड्डियों में परिवर्तित हो जाती हैं और बहुत सारी हड्डियाँ जुड़ जाती हैं, इसलिए हड्डियों की संख्या में एक परिवर्तन होता है। दांत, दांत की क्या स्थिति रहती है शैशवावस्था में? अगर आप देखेंगे कि लगभग शिशु को देखा होगा तो छठवें, छठें या सातवें महीने में शिशु को दांत निकलना प्रारंभ हो जाते हैं। और इनकी जो संख्या होती है, आपने देखा है कि शैशवावस्था में दूध के दांत इसे कहते हैं, डेसिडुअस टीथ। तो एक वर्ष में अगर बात करें कि एक वर्ष की आयु में आप देखेंगे तो दूध के दांत सभी निकल जाते हैं और इनकी जो संख्या होती है ये लगभग बीस दांत, ट्वेंटी टीथ, एक वर्ष में ये डेसिडुअस टीथ जो होते हैं, दूध के दांत शैशवावस्था में सभी निकल जाते हैं। इसको अस्थाई दांत भी कहा जाता है, डेसिडुअस टीथ, क्योंकि ये दूध के दांत कहे जाते हैं, ये टूटते हैं और फिर अस्थाई दांत आते हैं। तो बीस दांत शैशवावस्था में एक वर्ष की आयु में निकल जाते हैं। और ये दांत आना कब प्रारंभ होते हैं? छठवें या सातवें महीने में दांत निकलना प्रारंभ होते हैं। अब हम बात करेंगे मांसपेशियों की कि मांसपेशियों, मसल्स की क्या स्थिति है। तो पूरा अगर शिशु का कुल भार देखा जाए, जैसे हमने कहा कि तीन किलोग्राम होता है जन्म के समय भार, तो कुल भार का ट्वेंटी थ्री परसेंट, तेईस प्रतिशत जो होता है कुल भार का तेईस प्रतिशत मसल्स होती हैं, मांसपेशियां होती हैं। ये शैशवावस्था की स्थिति है और जैसे जैसे आयु बढ़ती जाती है इसमें परिवर्तन होता जाता है। और अन्य अंग की जब हम बात करेंगे कि अन्य अंग की क्या स्थिति है, तो शैशवावस्था में अगर हृदय की गति की बात की जाए तो शुरू शुरू में चूँकि उसके हृदय की गति अनियमित होती है और ये हृदय अगर आप देखेंगे कि प्रथम माह में, पहले माह में शिशु के हृदय की धड़कन जो होती है वो एक सौ चालीस बार जो है धड़कता है प्रति मिनट 140 और लगभग छः वर्ष में देखेंगे तो ये 100 बार हो जाता है कि एक मिनट में 100 बार धड़कता है। तो आप देख रहे हैं कि हृदय की गति शैशवावस्था में 140 थी, लेकिन छः वर्ष में क्या हो गई, 100 हो गई। तो ये जैसे जैसे शिशु का हृदय बड़ा होता है वैसे वैसे धड़कनों की संख्या जो है वो कम हो जाती है। तो अन्य अंग में बहुत सारे आपके और अंग हैं शरीर के, पाचन तंत्र है, तमाम जो आपके और अंग हैं उनका भी विकास आयु के साथ साथ होता जाता है। अब अगर आप गामक कौशल की बात करेंगे या गामक अंगों की बात करेंगे जिसमें आपका चलना फिरना पकड़ना आता है, तो आप देखेंगे कि एक माह में, एक महीने के शिशु को अगर आप देखेंगे तो वो पेट के बल जो है लेटता है। आप उसके गामक कौशल की बात करेंगे तो एक माह का शिशु पेट के बल जो है लेटता है और दो माह में थोड़ा सा अपने हाथ से वो ऊपर उठ, गर्दन को उठाता है। तीन माह में वो पीठ के बल लेटता है और किसी खिलौने से भी खेलता है। जैसे जैसे अब वो चार माह का होता है तो किसी सहारे के साथ वो बैठता है, कोई अगर उसको सहारा दे दे तो बैठ जाए। पाँच माह का शिशु जो है गोदी में बैठता है, माँ की गोद में वो बैठेगा, किसी की गोद में बैठेगा। छः माह का बच्चा हुआ तो वो कुर्सी पर बैठा दीजिए तो कुर्सी पर बैठ जाता है। सात महीने में वो बिना सहारे के जो है बैठना शुरू कर देता है, बिना सहारे के बैठ जाएगा, बैठा के छोड़ देंगे तो वो बैठा रहेगा। और जैसे जैसे आठ माह का बच्चा होता है वो सहारे के साथ खड़ा होता है, किसी कोई पकड़ के खड़ा कर दे, सहारा दे तो खड़ा हो जाएगा। और नौ महीने में वो किसी वस्तु को पकड़ करके खड़ा होता है और बारह माह में वो वस्तु को पकड़ करके चलना सीख लेता है, कोई वस्तु है उसको पकड़ करके वो चलना सीख लेगा। दस माह में घुटनों के बल जो है चलता है बच्चा। पंद्रह माह में वो अकेले खड़ा हो जाएगा, पंद्रह महीने का बच्चा अकेले जो है वो खड़ा हो जाता है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि कैसे शैशवावस्था में बालक का शारीरिक विकास हो रहा है और गामक को उसका नियंत्रण हो रहा है, कब बच्चा बैठता है, कब जो है चलना शुरू करता है। तो धीरे-धीरे वो अपनी सारी गतिविधियों पर एक तरह सफलतापूर्वक नियंत्रण कर लेता है। तो शारीरिक विकास के तहत जब भी हम बात करेंगे तो हम बात करेंगे लंबाई की। मैं एक बार पुनः आपको रिपीट कर रहा हूं कि लंबाई जन्म के समय अगर वेट की जाती है तो इक्यावन सेंटीमीटर होती है। भार की बात करेंगे तो औसत जो भार है वो लगभग तीन किलोग्राम है, लगभग सात पाउंड। हड्डियों की संख्या शैशवावस्था में दो सौ सत्तर होती है। हड्डियां बड़ी छोटी होती हैं, कोमल होती हैं, लचीली होती हैं और ऑसिफिकेशन क्रिया होती है, अस्थि दृढ़ीकरण, जिसके तहत वो मजबूत होती हैं। दांतों की संख्या एक वर्ष में सभी दूध के दांत बीस दांत निकल जाते हैं। मांसपेशियों की स्थिति देखेंगे तो मांसपेशियां शरीर के कुल भार का 23% मसल्स होती हैं। गामक कौशल मैंने बताया कि कैसे बच्चा 15 महीने में खड़ा हो जाता है।
और अन्य अंगों की स्थिति देखेंगे, हृदय की धड़कन की बात की, पाचन तंत्र की बात हुई, शरीर के और जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं सभी में उम्र के साथ साथ उसका विकास होता है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।